सो हाय एवरीवन, कैसे हैं सबके सब लोग? और इस वीडियो में हम बात करने वाले एक सबसे मुद्दे पर, सबसे इंपॉर्टेंट मुद्दे पर, जिस पर आप अपनी पूरी इंजीनियरिंग निभाने वाले हैं, बिताने वाले हैं। और मतलब यही आपका टूल होगा, यही गैजेट होगा जिसके थ्रू आप इंजीनियरिंग, अपनी नौकरी, सब कुछ इसी के थ्रू पा रहे होंगे। तो इसका सबसे बढ़िया अपने प्राइस रेंज में होना बेस्ट है। मतलब आप जो भी इक्विपमेंट यूज़ करें वो बेस्ट होना है, क्योंकि यही आपकी नौकरी भी लगवाने वाला है। तो इसी में हम बात करते हैं आज लैपटॉप्स का, क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट टूल यही है INGENEERS के लिए जो अपना सॉफ्टवेयर आईटी में जाना चाहते हैं। सबसे important tool is that laptop. और लैपटॉप अच्छा हो तो आपका प्रोडक्टिविटी आपकी नेक्स्ट लेवल जाती है। तो इसलिए ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट आप सभी लोगों के लिए। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करते हैं कि कुछ कुछ प्राइस रेंज में कौन से बेस्ट लैपटॉप हो सकते हैं। तो मैंने लगभग चालीस हज़ार से लेकर साठ पैंसठ हज़ार तक मैंने जो बेस्ट मेरे को दिखे, मतलब उनका मैं रीज़न भी बताऊंगा बेस्ट क्यों है, उस पर हम डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले आप जो स्क्रीन पर देख रहे हैं that is Asus Vivo book 14। और हाँ, जितने भी आपको ये दिखा रहा हूँ मैं सबके लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। अगर आप वहाँ से चेकआउट हो या ऑर्डर करना चाहें तो आप डेफिनेटली कर सकते हैं। एंड ऑर्डर करेंगे तो डेफिनेटली चैनल को भी हेल्प होगी। तो हम बात करते हैं Asus Vivo book 14 की। क्या है कि i3 11 जनरेशन, मतलब आप सिंपली, तो सबसे अच्छी बात है 14 इंच में, दैट इज़ मोस्ट कंपेटेबल। आप, अ, कॉलेज में ले जा रहे हैं कि भा-, भारी नहीं लगेगा आपको, इधर उधर ले आना है कहीं भी, वन पॉइंट सिक्स के जी का ये। और जैसे आपको भी कहीं एट अ टाइम प्रेजेंटेशन दिखानी हुई तो आपको खोल कर वहीं पर खड़े होकर हाथ में पकड़ कर, तो उसमें भी आसानी रहेगी। सबसे अच्छी बात eight G B RAM, i3 eleven generation में पता थोड़ा सा स्लो होगा आई फाइव के मुकाबले तो डेफिनेटली होगा, पर उसको ओवरकम करने के लिए eight G B RAM and two fifty six G B S S D है। तो S S D is a super fast than H D D. भाई एस डी अपना जो एच डी डी में आपका एक मिनट में पी सी बूट अप होता है, तो एस डी में अपना एस एस डी में सिर्फ 10 या 15 सेकंड में, बहुत डिफरेंस है एस एस डी का। बस आपको स्टोरेज कम पड़ सकती है, उसके लिए आपको एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव वगैरह यूज़ करनी पड़ सकती है। और अगर यहाँ पर ऑप्शन हुआ then you can use that also. External hard drive की आपको ज़रूरत पड़ सकती है क्योंकि दो सौ छप्पन G B S S D है, पर वेरी वेरी फास्ट। तो ये इसका सबसे पहला वही पड़ता है आपको लगभग चालीस हज़ार का ऑफर, थोड़ा इधर उधर लगाकर लगभग आप सैंतीस अड़तीस के आसपास पड़ जाना चाहिए। और इसमें शायद फिंगरप्रिंट भी है। यस, आपका यहाँ पर फिंगरप्रिंट भी है टच पैड में। मैं आपको दिखा देता हूँ कि इसमें कैसे how it works. यस, ये, ये पिक्चर में दिख रहा है आपके यहाँ पर इसमें ये फिंगरप्रिंट भी है, तो ये भी अच्छी बात है। विंडो हेलो का सपोर्ट है दैट इज. अभी यहाँ दूसरा है कि इसका Acer Aspire 15, Acer Aspire 5, i3 eleven gen, i3 eleventh generation है और 15.6, ये भी अच्छा है। और इसमें क्या है कि अपना चार जी बी रैम दो सौ छप्पन G B storage, M S office. ये सिर्फ इसलिए मैंने रखा क्योंकि 15.6 इंचेस में, दैट इज़ इसकी स्क्रीन बड़ी होगी, इसलिए मैंने रखा। बाकी अगर आप दोनों का कंपैरिजन करें ना, लास्ट वाले का इसका, तो बताओ आपको चार जी बी रैम मिल रही, सिर्फ दो सौ छप्पन G B S S D मिल रही। हार्ड ड्राइव तो नहीं है कुछ, हम चेक कर लेते हैं। N V M S S D slot also support up to two point two T B तक। तो अच्छा, ये सपोर्ट, ये वाला सपोर्ट देता है और ये वाला शायद सपोर्ट नहीं देता एक्सटर्नल के लिए। फिर विद एम टी बिल्कुल, तो फिर तो आप ये वाला चूज़ करें, आप ये Asus Vivo Book 14 चूज़ करें, क्योंकि आठ जी बी रैम दो सौ छप्पन G B S S D चालीस हज़ार में, और ये आठ जी बी, चार जी बी रैम दो सौ छप्पन एस एस डी साढ़े बयालीस हज़ार में। तो ये अच्छा है। और जितना ढाई तीन हज़ार का डिफरेंस आ रहा है उतने की आपकी एच डी डी लग जाएगी इसमें स्लॉट, तो आपका एक मस्त मस्त पैकेज बन जाएगा। आठ जी बी रैम यार काफ़ी अच्छा काम कर देगा आपका। अब देन थर्ड आता है आपका फोर्टी फिफ्टी के आसपास। ये सेम स्पेक्स के साथ है जो मैं Laptop यूज़ कर रहा हूँ। मेरा मेरा एच पी का है बस, और ये डेल का है। ये डेल का three five thirty five hundred U fourteen inch आठ जी बी रैम पाँच सौ बारह S S D integrated graphic Vega, Vega की आठ, वेगा एट ग्राफिक्स है, जो कि रैम आठ जी बी है, उसमें छः जी बी रैम है और दो G B graphic card integrated होता है। तो इस तरह से कुछ काम करता है। M S office, F H D display, और मतलब ये तो मैंने खुद एक्सपीरियंस भी किया है शॉप पर जाकर। डेल मोबाइल कनेक्ट वगैरह आता है, इसमें सारे सब कुछ स्लॉट होगा। और सबसे अच्छी बात ये थर्टी फाइव हंड्रेड यू जो प्रोसेसर है, मैं जितनी भी वीडियो डालता हूँ आप मतलब काफ़ी भली भांति परिचित होंगे मेरे इस Laptop से, ये सब काम मैं इसी से करता हूँ। और मेरे वाले में इसमें डिफरेंस क्या है कि इसमें पूरी ही एस एस डी है, सिर्फ पाँच सौ बारह G B S S D, मेरे में दो सौ छप्पन एस एस डी और one T B hard disk है, लेकिन आपका पाँच सौ बारह जी बी से भी बढ़िया मज़े में काम चलेगा। और सबसे अच्छी बात सारी ही एस एस डी है। एंड सबसे सबसे अच्छी बात Laptop डेल का है तो सपोर्ट एकदम नेक्स्ट लेवल का होगा। आप किसी भी सिटी में रहते हैं आपका वहाँ पर ही सपोर्ट प्रोवाइड करता है डेल। तो डेल और H P is a next level service providers. Then आपका आता है एक आई फाइव जनरेशन के साथ, आई फाइव इलेवेंथ जेन के साथ। ये एच पी का है तो इसका भी सपोर्ट बहुत तगड़ा होगा, बिल्कुल तो तगड़ा सपोर्ट है। H P fifteen eleven generation i five processor है, i five eleven generation, F H D display, आठ जी बी रैम, पाँच सौ बारह एस एस डी। फिर यहाँ पर एस एस डी आ गई, तो मैंने ज़्यादातर एस एस डी वाले चूज़ किए क्योंकि मैं एस एस डी यूज़ करता हूँ और एच डी डी यूज़ करा है मैंने, तो दोनों में डिफरेंस मैं स्पॉट कर सकता हूँ। आपका best experience S S D के साथ ही रहने वाला है। और यहाँ पर thirty two G B Intel Optane है। ये ऑप्टेन क्या है, ये अपनी लाइक कैश मेमोरी तो खैर ज़्यादा फास्ट होगी, ये उसी तरह का जो भी आपके रिसेंट ऐप्स खुलते रहते हैं वो फटाफट उनको इसमें स्टोर कर कर खोलता है। तो ये मतलब एक्स्ट्रा मेमोरी यूज़ आपको मिल रही है, तो दैट इज़ वेरी गुड। और सबसे अच्छी बात Laptop एच पी का है, H P and Dell, they are next level service providers. Like मैं आपको एग्जांपल दूँ, अभी मेरे Laptop में ड्राइवर अपडेट था कि मेरा माइक सपोर्ट नहीं कर रहा था laptop. Then I just go to this अपने एच पी सपोर्ट पेज।
अपने एचपी के Laptop के अंदर ही होता है, सपोर्ट पेज पर गया, मैंने उनको प्रॉब्लम बताई, उन्होंने हाथों हाथ मेरे को ड्राइवर अपडेट, बायोस अपडेट दिया, मैंने इंस्टॉल करा and now it is working very fine. वरना मैं माइक नया ऑर्डर करने वाला था, वो भी नहीं चलता, फिर यही दिक्कत होती। तो इसीलिए tell our best service provider. And now this is for gamers, बिल्कुल गेमर्स कम्युनिटी के लिए ज़बरदस्त Laptop है। मैं कहूँ बीस्ट Laptop, बीस्ट क्यों है beast? I five ten generation processor, साढ़े सत्रह इंच की, सत्रह पॉइंट तीन इंच की डिस्प्ले, एक सौ चवालीस हर्ट्स पैनल Laptop का, बहुत बड़ी बात है। आठ जी बी रैम, पाँच सौ बारह S S D N V M E की, window ten, Nvidia G T X सोलह पचास, चार जी बी का ग्राफिक कार्ड। तो भाई साहब धमाकेदार बीस्ट परफॉर्मेंस होगी आपकी, बस बैटरी वगैरह नहीं होगी। और सबसे अच्छी बात, दो साल की वारंटी है। M S I very good company. और शायद आपका कीबोर्ड भी आर जी बी है, शायद रेडी कलर का है, तो इसलिए ये भी काफ़ी बेहतरीन होने वाला है आपके लिए। आर जी बी बैकलिट, ठीक, तो मस्त होने वाला है। नाउ फिर आता है आपका ये कि ये ए एम डी में राइजन में ही और अच्छे प्रोसेसर में ये फिफ्टी फाइव हंड्रेड यू, मतलब ये शायद हेक्सा कोर सी पी यू है। और जब क्वाड कोर ही, मतलब ये मेरा है, जब मैंने आपको डेल दिखाया था ना, ये थ्री फाइव, ये क्वाड कोर था, मेरे वाला भी क्वाड कोर इतना मस्त चलता है, तो ये और ही और अच्छा लेवल चलेगा। ये लेनोवो आइडिया पैड स्लिम थ्री twenty twenty one, A M D Ryzen five, fourteen inch की डिस्प्ले, आठ जी बी रैम, पाँच सौ बारह एस एस डी और two year warranty, one point one four, one point four one का क्या है वेट, तो बहुत ही लाइट वेट और अच्छा अपना है, मतलब स्लिम, सब कुछ मस्त Laptop और डैशिंग लुक तो देखो दिख ही रहा है आपको। एंड लेनोवो है तो सर्विस काफ़ी अच्छी होगी और फिंगरप्रिंट भी है, सबसे अच्छी बात फिंगरप्रिंट भी है। तो बैकलिट कीबोर्ड क्या चाहिए, ये शायद मेरे टाइम पर नहीं था, वरना इसको मैं डेफिनेटली परचेज़ कर रहा होता। एंड ये फिर सिक्सटी टू में आता है ये अपना लेनोवो का गेमिंग में, पर इसकी जगह आप यही चूज़ कर लें क्योंकि बेटर प्रोसेसर है, ये फोर्टी सिक्स हंड्रेड यू अच्छा है और ये फिफ्टी फाइव हंड्रेड यू है, तो डेफिनेटली ये। और अगर आप इससे ऊपर जाना चाहें तो फिर आपको या फिर आई फाइव इलेवेंथ जनरेशन के साथ S S D plus graphic card होगा, तब रेट बढ़ेगी क्योंकि खाली एस एस डी साठ हज़ार तक आ जाएगी। तो आपको अगर इससे ऊपर प्राइस रेंज में जाना है तो आपको I five eleventh generation S S D और ग्राफिक कार्ड सारी चीज़ें मिलेंगी। ये ध्यान रखना कि कुछ मतलब इधर उधर आप कस्टम मतलब आपको दुकानदार पागल ना बना दे, तो ये जरूर याद रखना कि S S D plus graphic card साठ हज़ार से ऊपर दोनों चीज़ें मिलेंगी, ये ज़रूर ध्यान रखना। और अगर और ऊपर जाते तो फिर आई सेवन जनरेशन आता है, वो सत्तर हज़ार के आसपास आएगा, आई सेवन में ले लेना। और अगर इससे ऊपर जा रहे हैं तो फिर मैं प्रेफर करूँगा कि आप डेफिनेटली मैक को कंसिडर करें, राइट, डेफिनेटली आप मैक को कंसिडर करें।
तो इस वीडियो के लिए इतना। आई होप आपको मैं आपके best laptop बता पाया हूँ, और बाकी इनके सबके लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आप वहाँ पर ज़रूर एक बार जाकर खुद स्पेक्स भी चेक कर लेना। एंड अगर आप यहाँ इस लिंक से ऑर्डर करते हो तो will definitely going to help us. So यही रिक्वेस्ट है कि अगर आप परचेस करें तो नीचे डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है वहाँ से ज़रूर चेक ऑर्डर करें। सो यही इस वीडियो का था, और बाकी मैंने आपको बताया कि जितना अच्छा टूल होगा उतनी अच्छी प्रोडक्टिविटी देगा आपकी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care and have a good day.